Hi everyone, welcome back to another video. यार आप लोग कैसे हो, लॉकडाउन में क्या कर रहे हो और आपके फैमिली मेंबर्स कैसे हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ। और होपफुली मैं भी अच्छा हूँ, हमारे घर के भी सभी लोग अच्छे हैं। तो यार आप मुझे कमेंट करके बताओ आपके यहाँ क्या चल रहा है, आपके एरिया में क्या सिचुएशंस हैं, ताकि मैं भी जान सकूँ कुछ आप लोग के बारे में। तो यार ये जो वीडियो मैं बता रहा हूँ वो है टैबलू से रिलेटेड। अगर आप टैबलू में अपना करियर बनाना चाहते हो या टैबलू से रिलेटेड कोर्सेज करना चाहते हो तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जो कि मैं बताऊंगा इसमें कैसे आप टैबलू के जो प्रीमियम कोर्सेज हैं उनको फ्री में ले सकते हो। बस आपको करना क्या है, एक अकाउंट क्रिएट करना होगा और फ्री में आप कोर्सेज ले चलोगे। तो दोस्तों मेरा नाम है कैश, आप देख रहे हो the engineer guy YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पे नए हो या फिर आप एक स्टूडेंट हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपके करियर डेवलपमेंट के लिए। क्योंकि मैं जो वीडियोस बनाता हूँ आप देख सकते हो मेरे चैनल पे जाके, आपके करियर डेवलपमेंट के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलो आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो यार आपको करना क्या है, मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, वहां पे जाके कुछ Steps फॉलो करने हैं आपको। उससे पहले मैं आप लोगों से कुछ टैबलू से रिलेटेड कुछ बात कर लूं कि टैबलू करियर कैसा है अभी, सैलरीज वगैरह कितनी होती हैं। टैबलू अगर एक कोई टैबलू में जॉब करता है, टैबलू जो टेक है उस पर जॉब करता है तो, तो सबसे पहले अपग्रेड एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पे आप कोर्सेज कर सकते हो। तो वहां पे एक ब्लॉग लिखा गया है रोहित शर्मा के द्वारा। Rohit Sharma not a cricketer, वो क्रिकेटर नहीं, यहाँ पे रोहित शर्मा एक ब्लॉग राइटर हैं, उनके द्वारा लिखा गया। उन्होंने लिखा है कि जो टैबलू है वो डेटा विजुअलाइजेशन का मोस्ट डिमांडिंग टूल है आज के कॉम्पिटिटिव IT world में। तो आप सोच सकते हो। और सैलरी की अगर बात करें तो सैलरी यहाँ पे देख सकते हो 2019 में यूएस में वन लाख डॉलर था पर एनम एक टैबलू डेवलपर की सैलरी, और इंडिया में था 20 लाख रुपए। अगर आप एक्सपीरियंस्ड हो, अगर आप फ्रेशर हो तो 8 लाख पर एनम तक आपको मिल सकता है, 8 लाख से अधिक ही। तो ये बहुत ही अच्छा जॉब है, बहुत ही अच्छा करियर है। अगर आप इसमें करियर बनाना चाहते हो तो कोर्सेज को एक बार ट्राई कर सकते हो। कोर्सेज को लेने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जो मैंने पहला लिंक दे रखा है अकाउंट बनाने का, तो मैंने जो पहला लिंक दे रखा है उस पर आपको जाना है और यहाँ पे आपको या तो साइन इन करना है अगर आपने पहले से टैबलू जो प्लेटफॉर्म है वहां पे अकाउंट बना रखा है तो, नहीं तो आपको एक सिंपल सा अकाउंट क्रिएट करना है। तो मैंने पहले से यहाँ पे अकाउंट नहीं बना रखा है तो मैं सिंपल क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करूंगा और मैं सबसे पहले यहाँ पे एक अकाउंट क्रिएट करूंगा। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको चाहिए होगा एक ईमेल आईडी। आपके पास होपफुली एक ईमेल आईडी होगा। तो आप सिंपल सा यहाँ पे सबसे पहले एक जो फॉर्म है उसको फिलअप करोगे। मैंने पासवर्ड डाल दिया। उसके बाद क्या करना है, आपको क्रिएट माय अकाउंट पे क्लिक करना है। तो मैं क्रिएट माय अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपका एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो thank you for registering, you will receive an email containing link to confirm this registration. तो आपको अपना जो ईमेल है ओपन करना है और इस रजिस्ट्रेशन को कंफर्म करना है। तो मैं जा रहा हूँ अपना ईमेल आईडी ओपन कर लेना। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मुझे एक ईमेल आया हुआ है टैबलू से अकाउंट एक्टिवेशन के लिए। तो to activate your account please click the following link. तो मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ, उसके बाद मेरा अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया, उसके बाद मेरा अकाउंट एक्टिवेट हो गया। यहाँ पे देख सकते हो अभी नोटिफिकेशन भी आ जाएगा कि अकाउंट एक्टिवेट हो गया। तो यहाँ पे आ गया। अब क्या करना है, आपको सिंपल लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए आप इसको अगर आप चाहो तो क्लोज कर दो, फिर यहाँ पे आके आपको सिंपल करना क्या है यहाँ पे, और फिर मैं साइन इन कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं साइन इन कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है कि सिंपल मैंने एक सेकेंड लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे जाके आपको कोर्सेस लेने हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आप ये अभी अभी यहाँ पे आपको इसको छोड़ देना है। जो मैंने सेकंड लिंक दिया है उसको ओपन करना है आपको। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ऑप्शन है TableaueLearning, इसमें 19 डेज के लिए फ्री एसेस मिल रहा है। जितने भी टैबलू के कोर्सेज हैं, जो ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है, उनके कोर्सेज फ्री में मिल रहे हैं। आपको करना क्या है, यहाँ पे जो कोड दिया है 2020eelearning, इसको कॉपी करना है और आपको कुछ नहीं करना है। सिंपल आप यहाँ पे आओगे और वहाँ पे I have an access code पे क्लिक, और उसके बाद आप करोगे जो कोड है अपना इंटर कर दोगे। और इसके बाद I would like to purchase one year subscription, इस पे क्लिक नहीं करना है। उसके बाद टर्म एंड Conditions पे जो टिक करोगे, उसके बाद आपको सिंपल Continue पे क्लिक करना है। तो Continue पे क्लिक कर सकते हो, या फिर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते थे तो यहाँ से भी Start learning कर सकते थे लॉग इन करके। तो मैं यहाँ से कर दिया। अब देख सकते हो यहाँ पे जो कोर्सेज हैं आपके सामने आ गए, new features, courses, learning paths वगैरह। अगर देखो यहाँ पे जितनी भी लर्निंग पाथ्स हैं, जैसे कि टैबलू से आप क्या-क्या कर सकते हो, टैबलू से कंज्यूमर से रिलेटेड, ऑथर से रिलेटेड, वेब ऑथर से रिलेटेड, डिजाइनर बन सकते हो, एनालिस्ट बन सकते हो, data scientist, developer, executive sponsor. ये जो लर्निंग पाथ हैं, जैसे सर्वर आर्किटेक्ट, साइट एडमिनिस्ट्रेटर, ये सारे लर्निंग पाथ है जो लोग इसमें करियर बनाना चाहते हैं वो बहुत अच्छे से जानते होंगे। इसमें से कोई भी एक लर्निंग पाथ आपको सेलेक्ट कर लेना है। अभी मैं जा रहा हूँ कोर्सेज को और एक्सप्लोर करने, जैसे यहाँ पे देख सकते हो लर्निंग पाथ्स ये हो गए, जितने भी लर्निंग पाथ्स हैं ये। उसके बाद आप चाहो तो कोर्सेज को भी एक्सप्लोर कर सकते हो, जो इंडिविजुअल कोर्सेज हैं, जैसे कि आपको अगर आपको सीखना है कैसे फंडामेंटल्स कैसे काम करते हैं, या फिर टेबलू सर्विस एंड सपोर्ट के बारे में, या फिर इंटरमीडिएट डेस्कटॉप वन के बारे में जानना है, तो ये कोर्सेज हैं उनको ले सकते हो। या फिर आप चाहो तो केवल जो लर्निंग पाथ है उस पर जाके कोर्सेज इनरोल कर सकते हो। और नाइन्टीज डे के लिए ये कोर्सेज बिल्कुल फ्री में हैं, तो फ्री में आप कोर्सेज कर सकते हो। तो मैं जा रहा हूँ डेटा साइंटिस्ट पे सेलेक्ट करने और देखता हूँ कोर्सेज में कैसे इनरोल करना है।
तो यहाँ पे देख सकते हो डेटा साइंटिस्ट लर्निंग पाथ, इसमें आपको इतने सारे कोर्सेज मिलेंगे, सभी को आपको कंप्लीट करना है। जैसे पहला है getting started with Tableau desktop, then desktop one fundamentals, desktop two intermediate, then preparation, then desktop three advance, then visual analytics, data science with Tableau, data science skill assessment. Last में आपको असेसमेंट करना है ताकि आपको सर्टिफिकेट मिल सके। तो मैं पहला सेलेक्ट कर रहा हूँ गेटिंग स्टार्टेड विद टैबलू और देखता हूँ इसमें क्या क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो करिकुलम आ गया, यहाँ पे आपका पूरा करिकुलम दिया है कि dating getting started with Tableau में आपको क्या क्या पढ़ाया जाएगा। एस्टिमेटेड टाइम है फोर आवर्स का, लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये सारे दिया है, प्री रिक्विजिट नन, मतलब इसमें बेसिक से लेकर एडवांस तक चीजें आपको बताई जाएंगी। अब आपको क्या करना है, सिंपली स्टार्ट नाउ पे क्लिक करना है और गेटिंग स्टार्टेड जो टैबलू डेस्कटॉप है उसमें आप इंटर कर जाओगे और उस कोर्स को आप कंप्लीट कर सकते हो। तो जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया, आप देख सकते हो इसका करिकुलम ओपन हो गया, जो भी चैप्टर्स हैं, उसके बाद अबाउट दिस कोर्स आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो या फिर आप करिकुलम में से पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो। और यहाँ पे जो भी टेन लेसन्स हैं, आप जैसे जैसे कंप्लीट करोगे परसेंटेज बढ़ता जाएगा और हंड्रेड परसेंट पे ये चैप्टर जो ये कोर्स है कंप्लीट हो जाएगा। तो पहला अगर आपका अंडरस्टैंडिंग बेसिक डेटा कॉन्सेप्ट्स अगर ये करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करो सिंपली और इसको जैसे ही ओपन हो जाए इसको आप पढ़ सकते हो बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पे देख सकते हो ओपन हो गया अंडरस्टैंडिंग बेसिक डेटा कॉन्सेप्ट्स। अब इसको हम स्टार्ट करके आराम से इसको पढ़ सकते हैं। अब क्या करना है, आपको स्टार्ट करना है और स्टार्ट करके आप देख सकते हो यहाँ पे ओपन हो गया था। जैसे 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 कोर्सेज हैं, फिर सब कोर्सेज हैं, उसके सब पार्ट्स हैं, ये बहुत ही अच्छे से कोर्सेज को अरेंज किया गया है, तो बहुत ही अच्छे से आप कोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हो। Then common type of data sets ये देख सकते हो आप, फिर आप इसको कंप्लीट करके नेक्स्ट पे जा सकते हो। ऐसे करके आप कोर्सेज को बहुत ही आसानी से, बहुत ही आराम से कंप्लीट कर सकते हो। जैसे पहला था understanding basic data concepts, then reading common chart types, ऐसे करके आप कोर्स को, जैसे यह आपका था getting started with Tableau desktop था, ये एक कंप्लीट कोर्स है, एक स्पेशलाइजेशन, जैसे मानो डेटा साइंटिस्ट विद टैबलू, ये एक स्पेशलाइजेशन हुआ, उसका एक कोर्स हुआ गेटिंग स्टार्टेड विद टैबलू। इसमें जो सब पार्ट्स हैं, जैसे बेसिक डेटा रीडिंग्स में आ गया अंडरस्टैंडिंग बेसिक कॉन्सेप्ट्स, इसमें आपको सब पार्ट्स होंगे कोर्सेज के, जैसे सबको आपको कंप्लीट करना है, उसके बाद आपको सेकंड कोर्स करना है। तो ऐसे कर करके अगर सारे कोर्स अब अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो आपको मिल जाएगा certificate data scientist with Tableau का। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही बताने जा रहा था। अगर आप टैबलू से अपने करियर में ग्रोथ करना चाहते हो, टैबलू डेवलपर बनना चाहते हो, तो ये जो कोर्सेज हैं जरूर से इनरोल कर लेना, क्योंकि कोर्सेज बिल्कुल फ्री में हैं और अभी बिल्कुल नाइन्टीज डे के लिए आपको फ्री में मिल रहे हैं कोर्सेज, तो इनमें ज़रूर से इनरोल कर लेना, क्योंकि ये जो कोर्सेज हैं नॉर्मली बहुत महंगे मिलते हैं। इनकी जो ट्रेनिंग होती है, इंस्टीट्यूट होती है, ऑनलाइन ट्रेनिंग होती है, उनके भी कोर्सेज बहुत महंगे मिलते हैं। तो इन कोर्सेज में आप ज़रूर से इनरोल कर लेना अगर आप इंटरेस्टेड हो तो।
तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताओ, वीडियो को लाइक भी कर देना और साथ में अगर आपको जो भी कोर्सेज चाहिए, कोई भी सजेशंस हो आपको हमारे कम्युनिटी के लिए, यूट्यूब चैनल के लिए, मेरे लिए, तो आप मुझे ज़रूर बताओ ताकि मैं और इम्प्रूव कर सकूं और, और अच्छे अच्छे कोर्सेज ला सकूं आप लोग के लिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आप सभी अच्छे से रहें घर पे। तो चलो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning.